Hello everyone, welcome to Spandan's cake world. Friends, आज मैं एक अर्जेंट order cake जो थ्री के जी का बड़ा ऑर्डर वो बनाकर दिखाऊंगी आप लोगों को, और बहुत ही टेस्टी बनाना पड़ेगा ये केक। Coustomer का Demand यही एक जो सिर्फ केक के Taste पर है, वो डिज़ाइन कुछ भी नहीं दिए हैं। वो जो मुझे जो पसंद आएगा मैं वो डिज़ाइन बनाऊंगी ऐसा बोले हैं। और मैं ये केक का डिज़ाइन बहुत ही आसान तरीके से बनाई हूँ जो आप सबको अर्जेंट ऑर्डर पर काम आएगी। तो आइए गाइज, ये केक की रेसिपी शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, ये थ्री किलो का केक ऑर्डर था, अर्जेंट पर आया था। वो जो बड़े वाला केक में टेन इंच टिन में बेक की थी दो किलो के लिए 800 ग्राम प्रीमिक्स लेकर, मेरी होममेड प्रीमिक्स है। और ये जो मैं आइसिंग कर रही हूँ, ये केक की जो फीलिंग्स दे रही हूँ, ये केक थी वन किलो के लिए 400 ग्राम प्रीमिक्स ली थी और 8 इंच टिन में ये केक स्पंज में बनाई थी। हमेशा की तरह केक बेस के ऊपर केक की पहला लेयर रख के केक स्पंज को अच्छे से सोक की। ये केक को मैं कंडेंस मिल्क और जो शुगर सिरप से मिला के केक को सोक की हूँ। कंडेंस मिल्क चार बड़ा चम्मच शुगर सिरप से देकर अच्छे से मिक्स करके ये सोक की थी। फिर जो अच्छा Taste के लिए और क्रीम में भी two spoon condense milk add करके अच्छे से मिक्स करके ये केक के ऊपर दी हूँ। तो फ्रेंड्स, केक स्पंज के ऊपर जो कंडेंस मिल्क के पानी में सोक करके फिर उसके ऊपर क्रीम देकर उसके ऊपर फिर butterscotch की जो क्रॉस थी, क्रॉस के ऊपर चोको चिप्स दी हूँ, white choco chips. White choco chips की Taste बहुत अच्छी रहती है, इसीलिए जो अच्छे Taste के लिए बहुत सारे चोको चिप्स देकर फिर सेकेंड लेयर केक की दी हूँ। फिर उसी प्रोसेस से सोकिंग करके केक स्पंज को उसके ऊपर ये क्रीम देकर फिर क्रीम के ऊपर butterscotch की जो क्रॉस दी हूँ, क्रॉस के ऊपर फिर जो चोको चिप्स देकर जो फाइनल लेयर देके मैं ये केक की क्रम कोट की हूँ। सेम इसी प्रोसेस से ये जो केक की बॉटम लेयर को भी मैं क्रम कोट करके फ्रिज में स्टोर की थी पहले से। फ्रेंड्स, ये एक एल आई सी ऑफिस का केक ऑर्डर है। ये जो Coustomer मुझे ये ऑर्डर दिए हैं वो मेरे से तीन बार बड़ा केक का ऑर्डर दे के लिए हैं उनके फैमिली पार्टी के लिए, लेकिन आज उनका ऑफिस के लिए ऑर्डर देकर बोले कि जो मैं जानती हूँ आपका जो केक की Taste कैसा रहता है, लेकिन मेरी ऑफिस की जो स्टाफ है वो नहीं जानते हैं आप कैसे केक बनाते हैं।
इसीलिए ये केक की टेस्ट ज़बरदस्त बनाइए और सारे स्टाफ खाएँगे और आपको सारे ऑर्डर मिलेगा मेरे ऑफिस से। तो फ्रेंड्स, मैं बहुत ही अच्छी टेस्ट बनाकर ये केक की दी हूँ। देखिए, ये मैं केक की फाइनल आइसिंग की हूँ। मैं यहाँ पर पाइपिंग बैग को यूज़ नहीं की हूँ क्योंकि मेरे पास टाइम नहीं था। ये बहुत अर्जेंट से जो मुझे मिला था ये केक ऑर्डर, ये लंच टाइम के बाद मेरे पास आया था और शाम को चाहिए था ये ऑर्डर, फिर थ्री किलो का था, इसीलिए मैं ऐसे डिज़ाइन बना कर दी हूँ कि आप लोगों को बहुत ही आसान होगा ये डिज़ाइन बनाने के लिए। डिज़ाइन मुझे कस्टमर ने कुछ नहीं दिए थे, वो मेरे पे छोड़ दिए थे कि आपको जैसा अच्छा लगेगा आप वो डिज़ाइन बना दीजिए, सिर्फ टेस्ट अच्छा होना चाहिए। ये कॉम्ब है जो स्क्रैपर, कॉम्ब स्क्रैपर, इसको मैं घुमा के ये जो पैटर्न दी हूँ। आप के पास अगर ये नहीं है तो आप सिलिकॉन ब्रश भी घुमा दीजिए तो बहुत अच्छे से पैटर्न बनती है। देखिए, अर्जेंट में ऐसे ही कॉम्ब और जो सिलिकॉन ब्रश से घुमाने से अच्छा पैटर्न देती है। और आपके हाथ में अगर फिनिशिंग केक की नहीं हो रही है तो ऐसे में कुछ दिखाई नहीं देगी कि आपकी जो फिनिशिंग अच्छे से हुई है या नहीं। देखिए, मैं ये केक के बीच में जो पेपर स्टिक दे दी, पेपर स्टिक के ऊपर ये टॉप लेयर को प्लेस की एक स्केल और एक पैलेट नाइफ से। ये थोड़ी सी टेढ़ी हो गई है, इसीलिए इसको फिर से सीधी करनी पड़ी। ये टर्न टेबल घूम जाती है ना फ्रेंड्स, इसीलिए थोड़ी सी टेढ़ी हो गई थी। फिर उसको एक दूसरे से अलग ना होने के लिए इस उसके बीच में एक जो प्लास्टिक की स्ट्रॉ दे दी। फिर ये देखिए, मैं टू डी नोजल लेकर पाइपिंग बैग में नॉर्मल क्रीम भर के ये मैं हाथ को वाइब्रेट करते हुए, प्रेस करते हुए वाइब्रेट करके फिर थोड़ी सी दबाकर जो पाइपिंग बैग को ऐसे जो बनाने से ये जो स्टार नोजल है, बड़ी वाली star nozzle, two D nozzle, ये ऐसे ब्यूटीफुल सी फ्लावर बनती है। फिर वही टू डी नोजल से मैं जो टॉप लेयर की बेस और जो बॉटम लेयर की बेस को कवर की हूँ। आपके पास अगर अर्जेंट ऑर्डर आ रही है तो आप कस्टमर को मना मत कीजिए। आपको अगर वो कोई डिज़ाइन नहीं दे रहे हैं तो आप ये डिज़ाइन आसानी से बनाइए। देखिए, फिर वो जो खाली खाली सा दिख रहा था और एक छोटी छोटी भी फ्लावर बनाई वही टू डी नोजल से। फिर ये मैं चेरी को एक एक बड़े बड़े चेरी को बड़े फ्लावर के बीच बीच में दी और जो छोटी छोटी चेरी भी आती है मार्केट पे, वही छोटी चेरी को छोटी छोटी फ्लावर में देकर ढेर सारा जो चोको चिप्स देके मैं ये केक को सजाई हूँ।
ये गोल्डन की जो स्प्रिंकल्स है, गोल्डन स्प्रिंकल्स मीडियम साइज की। ये तो तड़का है homebaker's की। क्या आप भी चाहते हैं बेकिंग करना और घर पे रह के पैसा कमाना और सोच रहे हैं कि कहाँ से और कैसे शुरुआत करेंगे ये बिजनेस, ये जो बिजनेस के स्टार्ट करने को कितना खर्चा लगेगा, केक सेल कैसे होगा, लोग कैसे जानेंगे कि आप केक सेल करते हैं, केक में से प्रॉफिट कैसे निकलेगा, ये सब की डाउट क्लियर करने के लिए मेरी इस चैनल पे इस सारे टॉपिक पर बहुत सारे video अपलोड है। मैं डिस्क्रिप्शन में वो सारे video की लिंक दी हूँ, आपको अगर ज़रूरत है तो आप वो लिंक को क्लिक करके देखिए। आपको मेरे आज का video कैसा लगा है, अगर आपको अच्छा लगा है मेरे आज का video तो मेरे चैनल को subscribe कीजिए और जाने से पहले एक लाइक कीजिए और आपकी क्या डाउट है मेरे साथ शेयर कीजिए और कमेंट्स में बताइए, मैं आपकी हर एक डाउट क्लियर करूँगी। तो देखिए फ्रेंड्स, ये बन गई है थ्री किलो का टेस्टी केक। ये बहुत सारे चोको चिप्स देकर मैं ये केक को डेकोरेट की हूँ। ये अल्फ़ाबेट्स थोड़ी सी जो एक साइड में हो गई थी, इसको फिर मैं मिडिल पर, केक की मिडिल पे लाई हूँ। देखिए ये कैसे शिफ्ट हो रही है, ये जो अल्फ़ाबेट्स, इसको कैसे बनाते हैं। नो चॉकलेट्स और नो फंडेंट से मैं ये बनाई हूँ। इसके ऊपर भी एक video मैं कल अपलोड की थी, वो लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, आप लोग देख लीजिएगा। और इसकी फ़ायदे भी देखिए कि मैं एक बार लिखने के बाद भी फिर उसको अलग जगह पर शिफ्ट करके फिर उसको अच्छे से प्लेस की हूँ। और ये केक के ऊपर मैं थोड़ी सी कलरफुल वर्मिसेली को स्प्रेड करके ये केक की फाइनल लुक बनाई हूँ। देखिए गाइस, तीन किलो का टेस्टी केक, ये बहुत ही टेस्टी है। इसे आप वैनिला, व्हाइट फॉरेस्ट और butterscotch फ्लेवर भी कहेंगे तो चलेगा। Coustomer का रिव्यू बहुत ही अच्छा मिला। मैं ये केक को फिफ्टीन हंड्रेड में सेल की थी और आप भी इसे ट्राई कीजिए। Thanks for watching.